बाड़ी सेविका सहाईका तथा मिनी बहनों का आज के इस वीडियो में स्वागत है बहनों आप लोगों की एक विशेश सूचना है मांदे की खबरों के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा तो विशे सूचना बेहनों आप देख सकती हैं कि 26 जुलाई को बेहनों आप लोगों का जो भुपाल में रैली था वो तो असर में आया ही है लेकिन सभी कारकरता सहाई काता था मिनी कारकरता बेहनों को या सूचित किया जाता है कि 5 अगस्ट 2023 को राज यस्तर पर कारेकरम जो रहेगा भुपाल के नीलम पार्क में फिर एक बार रैली बोलिये या हरताल बोलिये वह होने वाला है तो जी हां वेहनो 26 जुलाई को रैली किया गया था जिसमें ग्या पन तो तो सौपा ही गया था राज सरकार को लेकिन इस एक बार फिर 5 अगस्ट 2023 को भुपाल के ही नीलम पार्क में इस कारकरम को किया जाना है और इस कारेकरम में सभी कारकरता सहाई का तथा मिनी कारकरता बहने बड़ी संख्या में उपस्थित हूँ इस कारेकरम की जो मुख्य मागे पिछली की तरह ही थी पिछली बार 26 तारिक को भी इसी कारेकरम को लेकर मुखे मागों को लेकर ही ग्यापन सौपा गया था लेकिन अभी तक सिफ रैली थी ग्यापन हुआ भारी भीड जनसंख्या थी आगनबाडी बहनों की मैं पिछली वीडियो में अप लोगों को दिखा चुका हूँ लेकिन उसके बावजूद भी सरकार के द्वारा ध्यान नहीं दिया जारा क्योंकि सरकार आगनबाडी बहनों को हलके में ले रही है सरकार को यह लगता है कि आगनबाडी बहने रैली करतीं करेंगी हर्टाल करेंगी कुछ दिन बाद फिर लोड़ जाएंगी इसलिए उन सरकार को कोई फरक नहीं पड़ता तो इस बार बड़ी संख्या के साथ 5 अगस्त को फिर से जो है की रैली की जाएगी जिसमें मुख्यमागों में आप देख सकते हैं कि आगनबारी सहाई का और मिनी कार करता कि जो मांदे में विसंगती हुई थी आपको पता है कि 15 सौ रुपए की मांदे को वृद्धि की घोस्रा की गई थी लेकिन उसको सिर्फ 7,5 सौ रुपए ही किया गया मतलब 15 सौ रुपए सरकार के दौरा बोला गया था पर फिर मात्र 7,5 सौ रुपए ही बढ़ाए गए थे और सरकारी करमचारी का जो दर्जा है इसको लेके कई समय से कई सालों से मांग चल रही है कि आगनबारी बेहनों को सरकारी करमचारी का दर्जा दिया जाए नियुनतम वेटन भी उनका फिक्स कर दिया जाए जो कि अभी तक में टोटल 40-45 अजार रुपए तक होता है बहनों तो खास तोर से सभी कारकरता सहाई का मिनी कारकरता बहने जो हैं इस कारकरम के महत्तों को समझें और बड़ी से बड़ी संख्या में भुपाल के इस कारकरम में इसरैली में हिस्सेदारी में अपना युगदान करें हमें अपनी ताकत को दिखाना है इस बार भुपाल में ताकि हमारी जिन मागों को लेकर हम लड़ रहे हैं उन मागों को पूरा करने के लिए सरकार को वीवस होना पड़े और यह एकता यूनियन जो है आगनवारी का सीटू उसकी जो मुक्ष सचीव की सोरी वर्मा जी है उनके दोरा यह चीज कहा गया है तो सभी कार करता एवं सहाई का वहने भुपाल के लिए तयार रहूं मिनी कार करता सहाई का वहने दो दिन की छुटी एक बार फिर से ले लेंगी वैसे भी सरकार किसी ने किसी काम के भाने आप लोगों का जो मान दे है वह तो काट लेता ही है बहनों तो एक दो और छुटी लेने से कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है दो बहनों दो दिन की छुटी ले लेंगी घोपाल चले अभी भी मौका है क्यूंकि आपको अच्छे से पता है कि जुलाई के बाद अगस्त में अचार संहीता लग जाता है जी हाँ जूल आगस्त जैसे ही खतम होगा तो अचार सहीता लग जाएगा एक ही महीने का आपके पास टाइम है तो इस अचार सहीता लगने से यह होगा कि फिर सरकार के दोरा कोई भी सुनवाई नहीं होगी कोई सुनेगा ही नहीं तो कोई मतलब नहीं निकल जाएगा आपकी के लिए मान दे चाहिए हम सब एग हैं इंगलाब जिन्दाबाद आप सभी की साती या भी एकता यूनियन आगनवारी सीटू की जो मुखे सची हूँ है कमला तिवारी जी इनके दोरा कहना है तो बेहनों एक इस बार रैली में जादा जादा मातरा में आप लोगों को जुड के साथ तब तक के लिए नमस्कार